वीडियो में स्वागत है तो अभी यार कुछी दिन हुआ है यहां पर कुछ महीने हुए है मुई 11 को लॉंच हुए इंडिया में और फिलहाल सभी डेटमी की डिवाइस को मिल गई है लेकिन यहां पर बहुत ही नए एक इंट्रेस्टिंग नीज आ गई है कि मुई 12 बहुत ही फीचर्स के बार में भी बता हुआ तो वीडियो के साथ एंट तक बने रही हैगा उससे पहले भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है नीचे लगा बटन मिलेगा जरूर से दबा के सब्सक्राइब कर लो और घर के अंदर रहो वीडियो देखते रहो तो जली से वीडियो को शुरू करते हैं यहां पर अच्छा कर सकते हो जैसे कि आपको यहां पर देखने को मिलते हैं और आपकी इंग्लिश को इंप्रूव आप यहां पर कर सकते हो लिंक मैंने दे दिया है इसका description में आप जाके इसको download कर सकते हूँ काफी informative और काफी useful application आपको यह देखने को मिल जाता है सो यहां पर बात करी जाए तो यह news क्यों पक्की हो जाती है कि MIUI 12 अब development में शुरू हो चुकी है और काफी जल्दी बीटा बिल्ड भी आने वाला है ऐसा इसलिए है क्योंकि MIUI 11.20.3.26 जो version होने वाला है वो आखरी MIUI China developer version होगा यानि वो MIUI 11 का आखरी आपको बीटा रूम देखने को मिलेगा उसके बाद आपको कोई भी MIUI 11 का बीटा रूम नहीं देखने को मिलेगा उसका development stop कर दिया गया है यह चाइना के ओफिशल फोरम में आपको देखने को मिल जाएगा अगर आपको देखना है तो लिंक दिस्क्रिप्शन में में प्रोवाइट कर दूँगा उसके लावा आप देख सकते हूं कि लास्ट चाइना डवलपर MIUI 11 में आपका 20.3.26 होने वाला है यह coronavirus के वज़े से नहीं है यह MIUI 12 का development पहले भी काफी जल्दी शुरू हो गया था और इसमें रिगार्डिंग मैंने वीडियो भी अल्रेडी बना दी थी लेकिन अपकर विफ कन्फरमेशन यह आ जाता है कि MIUI 11 अब चाइना बीटा डवलपर बंध होने वाली है तो MIUI 12 को अ पूरी हो गई है यानि जो इंटरनल के इंटरनल होती है बीटा से अंदर होती है कुछ ही टीम मैंबर्स को देखने को मलती है तो उसकी भी टेस्टिंग यहां पर पूरी हो गई है उसे के लावा बात कर लेते हैं कुछ आने वाले फीचर की जो कि MIUI 12 के अंदर आपको देख सकते हो यहां पर आप का ओपनिंग ऐनिमेशन वगयरा सब यहां पर चेंज हो गया है उसी के लावा अगर आप लॉक स्क्रीन में आपको अब देखने को मिल जाएगा और काफी स्मूध प्रफॉर्मेंस के लिए भी यहां पर आपको यह देखने को मिलने वाला है तो यह स्क्रीन सबी जगह का आपको अनिमेशन थोड़ा सा स्मूध बना के दिया जाएगा और थोड़ा और अच्छा आपको देखने को मिलने वाला है उसी के लावा अगर दूसरा बात करने तो यहां पर है प्रेविसी इंप्रॉव्मेंट यह एक बेस्ट फीचर होने वाला है म नहीं वाई 12 का तो इसके अंदर क्या देखने को मिल जाएगा आपको कि आपका अगर कोई भी एप्लिकेशन है जो भी आपका कुछ भी यूज कर रहा है मालो कैमरा हो गया आपका यूज कर रहा है आपके बैक्गराउंड में और आपको उसके बारे में नहीं पता है आपक एकस्स कर रहा है आपका बैग्राउंड में कॉल हिस्ट्री एकस्स कर रहा है उसे के साथ यहां पर आपको नोडिफिकेशन भी देखने को मिलेगा कि आपका आपका कौन कौन से जो परमीशन आपने दी है वह प्रफॉर्म कर रहा है जब आप फोन यूज नहीं कर रहे हो त वो सब चीज आपको देखने को मिल जाएगी, जैसे देख सकते हूँ, PUBG Mobile आटो स्टार्ट हो गया, और Telegram आपको ये सब यूज कर रहा है, Chrome आटो स्टार्ट हो गया, ये सब चीज आपको देखने को मिल जाएगी, इवन देख सकते हूँ, wallpaper, carousal आपका आटो स्टार्ट हुआ लिए है कैमरा ने अगर कुछ यहां पर आपकी लोकेशन लिए तो उसके बारे में भी बताएगा और टेलिगराम तो देख सकते हूं काफी सारी बैग्राउं में परमीशन लेता है जब अगर आपको कोई मैसेज वगर आता है तो यह चीज आपको देखने को मलती है इससे चार्जिंग अनिमेशन देखने को मिलता है काफी अच्छा है यहां पर लग रहा है थोड़ा सा चेंज करके यहां पर दिया है और एनिमेशन थोड़ा डाक टाइप बनाने की कोशिच करी है जिससे बैटरी जो है कंजप्शन वह बिलकुल कम हो जाए और थोड़ा और कूल ल आपको यहां पर थोड़े बहुत चेंजस मिल जाएंगे जैसे अंड्रोइट 10 में आपको देखने को मिलता है साइड में रहता है उस टैप से देखने को मिलेगा साथी साथ आगर आपने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखिए तो मैंने आपको पहले भी बताया था जो कि आप यहां पर दिखाऊं इस फोन के अंदर आपको यहां पर भी देखने को मिल जाएगा छोटा सा बार रहता है जिससे आप यहां पे एंडरोइट यूज करसकते हो और स्विच लेकों अइस के लावा एंप बिहेवियर में मैंने भी आपको बताया कि अगर आपकी कmb tapping को में camera आपका यूज कर रहा है तो उससे आपको पता चल जाएगा कि यार आपका app यहां पर original है कि नहीं है मतलब कोई spyware तो नहीं है आपके उपर spy तो नहीं कर रहा है कुछ यहां पर आपका background में यूज तो नहीं कर रहा है यह सब चीज इससे पता चल जाएगी और एक काफी अच्छा यहां पर feature आपको यह मल जाएगा उसके लावा screenshot animation में फिर से थोड़े बहुत changes होने वाले हैं अब आप देखोगे कि screenshot जब आप लेते हो तो थोड़ा से आपको animation changes देखने को मलता है यानि आप screenshot लो तो आप नीचे से उपर जाता है और आप इसको edit कर सकते हो साथी साथ एक काफी interesting option है कि जो इसके अंदर आने की उमीद है आप three fingers से screenshot लेते हो तो आप जिस axis जितने area में आपको screenshot चाहिए उत्ते area कहीं यहाँ पर यह screenshot लेगा फुल screenshot नहीं लेगा तो उसको आप बाग में edit भी कर सकते हो तो इसका भी एक काफी अच्छा cool option यहाँ पर आने वाला है उसी के लावा notification पैनल में भी change हो सकते हैं तो काफी सारे लोग चाहते हैं कि यार जो मीवा 11 में notification पैनल है वो अच्छा नहीं लगता है बहुत साई लोगों को तो यहां पर उसके अंदर भी changes देखने को मिल जाएंगे नोडिफिकेशन पैनल को थोड़ा और अराम से अच्छा सा बनाया जाएगा साही साथ इसके अंदर भी AI का use करा जाएगा जिसमें अगर आपका कोई भ अच्छा improvement देखने को मिलने वाला है उसे के लावा बात करें तो गैलरी में अंदर बहुत अच्छे से अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा तो गैलरी में अगर आप जाओगे तो अब आपको sky के अंदर जो changing mode हमको देखने को मलता था जिसमें हम sky को change कर सकते थे उसक भी option यहाँ पर आपको मिल जाएगा फिलाल तो sky filter में अगर हम चलेंगे तो वहाँ पर आपको video mode देखने को मिलता है जिसमें अगर आपकी simple video आपकी photo है तो उसको भी video में convert कर देगा snow rain में तो यह भी option अब नया आपको देखने को मिल जाता है color pop के साथ even अगर आपको कोई video है तो उसको आप compress भी कर सकते हो अपनी video को छोटा कर सकते हो यह मैंने हम पर ओल्रेडी इसको compress कर दिया है एक video को और यहाँ पर इसको कर सकते हो जैसी अप जाओ यह वीडियो में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा या आप सको size चोटा कर सकते हो और कम mbK हो सकती है उसका सबका option मिलता है उसे के लावा आपको यहाँ पर sky changing और memories के अंदर collage clip video editor यानि आप video editing का भी पूरा support आपको MIUI gallery के अंदर ही देखने को मिल जाएगा और एक काफी interesting चीज यहाँ पर यह होने वाली है उसे के लावा screen time के अंदर आपको कुछ update देखने को मिलेंगे जिससे आप screen time को यहाँ पर check कर सकते हो screen time में अब आपको focus mode वगेरा तो देखने को पहले भी मिलता था लेकिन यहाँ पर थोड़े बहुत animation में साथ साथ icons वगेरा में भी changes आपको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर शिस्टम शॉट भी देख सकते हो यानि आप वीडियो फोटोग्राफी में कितना time लिया और music वगेरा में सुनने में कितना time आपका गया बैटरी गई यह सब चीज आपको यहाँ पर screen time में दिखाता है तो कुछ जादा आपको यहाँ पर improvement देखने को इसके यूजेज कि अगर आपने बहुत जादा देर तक यूज कर लिया है तो उसमें आपको notify करेगा कि आप बिना रुके एतने time तक यूज करा है तो इसको रोक दो फोन उसके लावा app screen time limit वगरा आपको इसके अंदर देखने को मिलने वाला है काफी जल्दी उसके लावा lock screen का animation clock का आपको थोड़ा सा देखने को मिलेगा और यहां पर काफी इंट्रेस्टिंग चीज है गेम टर्बो के अंदर गेम टर्बो के अंदर आपको वाइस चेंजर देखने को अब मिलने वाला है ऑफीशल गेम टर्बो जब आप गेमिंग करते हो तो आपको option मिलेगा कि आप इन गेम अपनी वाइस चेंज कर दो देख सकते हो आपको यहां पर गर्ल की वाइस है वुमन की मैन की रॉबोट और काटून की वाइस तक देखने को मिलती है और यह option भी काफी जल्दी officially MIUI 12 में आ जाएगा फिलहाल यह अभी option नहीं देखने को मिलता है सभी devices में लेकिन च जिससे आप अगर आप यूज करते हो तो सारे icons वगरा टेक्स वगरा सब बड़े हो जाते हैं अगर एडली लोग है उन लोग के लिए यूज करने के लिए काफी अच्छा option यहां पर रहता है तो light mode भी एक काफी interesting option यहां पर आपको देखने को मिलेगा जिससे आपको icons वग गये थे latest MIUI 11 China Beta के अंदर और अगर आपको Xiaomi की history पता है तो पहले वो टेस्ट कर लेता है चाइना बीटा के अंदर ही इसी तरीके से MIUI 10 में भी MIUI 11 के कई सारे features test किये थे चाइना बीटा के अंदर और वो हमको officially देखने को मिल गये थे तो इसी तरीके से इसमें भी जो MIUI 11 में आती हों कि MIUI 12 में आपको देखने को मिल जाए नीचे कमेंट सेक्शन में फिलाल तो इस वीडियो में तहीं मिलूंगा आपको कौनी वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर बाइबाए सी यो ना नेक्स वीडियो पीस